इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप यह जो Google AdSense के account में seller.json file वाला issue आता है इसको आप कैसे fix करेंगे तो इसके लिए सबसे पहले आपको account में जाना है account में जाने के बाद आपको यहां पे दो option मिलेंगे visibility का seller information visibility confidential होगा तो आपको transparent पे कर लेना है और इसमें आपको business domain में अपने domain का नाम लिख देना है http या https या www ये कुछ भी नहीं लगाना है वो simply आपके domain का नाम लिख देना है उसके बाद से आपको कहीं भी बाहर क्लिक कर दीजेगा तो यह auto save के होता है save हो जाएगा उसके बाद से आपको home पे जाके एक बार page को refresh करना है आप देख सकते हैं यहां पर जो मेरा seller.json वाला error था वो fix हो गया है